यीशु का पानी पर चलना। और इसी टॉपिक को मैं आगे आपके पास लेकर आऊँगा। अभी यीशु का जो पानी पर चलना है उसका तीन जगह वर्णन किया गया है बाइबल में। एक मत्ती चौदहवां अध्याय उसकी बाईस से लेकर तैंतीस आयत तक, फिर मरकुस में छठवां अध्याय उसकी पैंतालीस से लेकर बवंजा आयत तक, और फिर यूहन्ना छठवां अध्याय उसकी पंद्रह आयत से लेकर इक्कीस आयत तक इसका वर्णन किया गया है, यीशु का पानी पर चलना। लेकिन हम इस वक्त जो उसका वर्णन खुलासे के साथ, ज़्यादा खुलासे के साथ किया गया है वो मत्ती चौदहवें अध्याय में किया गया है। लेकिन हम जो मैं अभी आपको बात कर रहा था कि प्रभु यीशु आपके प्रति फिक्रमंद हैं, उन्हों-, उनको आपकी फिक्र है। मैं आपको बाइबल से बताऊंगा कैसे वो फिक्रमंद हैं, कैसे जो परमेश्वर के दास हैं वो भी आपके लिए फिक्रमंद हैं। तो मत्ती जब चौदहवां अध्याय से पहले हम चौदहवें अध्याय में जब हम उसकी तेरह आयत को देखते हैं, पाँच हजार पुरुषों को खिलाना। पाँच हजार केवल पुरुष थे और उनकी वो मैरिड थे, उनकी पत्नियां भी थी और उनके बच्चे भी थे। तो आप सोच सकते हैं वो कम से कम भी करीब करीब कोई पच्चीस हजार से भी ज़्यादा लोग वहाँ पर मौजूद थे, जिनको प्रभु यीशु ने पांच रोटी और दो मछली उन सबके बीच में उसको पूरा किया। और जब प्रभु यीशु ने उनको वो रोटियां खिलाई और उसके बाद जब हम चौदहवें अध्याय में उसकी बाईस आयत को देखते हैं, जहाँ पर यीशु के पानी का पर चलने का वर्णन है, तो उस बाईस आयत को हम देखते हैं और तेईस आयत को हम पढ़ते हैं, तो उसमें लिखा है, तब उसने तुरंत अपने चेलों को नाव पर चढ़ने के लिए विवश किया कि वे उससे पहले पार चले जाएं, जब तक वह लोगों को विदा करे। वह लोगों को विदा करके प्रार्थना करने को अलग पहाड़ पर चला गया और सांझ को वह वहां अकेला था। उस समय नाव झील के बीच लहरों से डगमगा रही थी, क्योंकि हवा सामने की थी। और यीशु रात के चौथे पहर झील पर चलते हुए उनके पास आया। चेले उसको झील पर चलते हुए देखकर घबरा गए और कहने लगे, यह भूत है, और डर के मारे चिल्लाने लगे। तब यीशु ने तुरंत उनसे बातें की और कहा, ढांढस बांधो, मैं हूं, डरो मत। पतरस ने उसको उत्तर दिया, हे प्रभु, यदि तू ही है तो मुझे अपने पास पानी पर चलने की, चलकर आने की आज्ञा दे। उसने कहा, आ। तब पतरस नाव पर से उतरकर यीशु के पास जाने को पानी पर चलने लगा, पर हवा को देखकर डर गया और जब डूबने लगा तो चिल्लाकर कहा, हे प्रभु, मुझे बचा। यीशु ने तुरंत हाथ बढ़ाकर उसे थाम लिया और उससे कहा, हे अल्प विश्वासी, तूने क्यों संदेह किया? जब वे नाव पर चढ़ गए तो हवा थम गई। इस पर उन्होंने जो नाव पर थे उसे दंडवत करके कहा, सचमुच तू परमेश्वर का पुत्र है।
आमेन। बिल्कुल उन्होंने वही कहा जो वो थे, जो वो हैं और जो वो हमेशा रहेंगे। आमेन। तो इस पूरी घटना को जब हम पढ़ते हैं, इसमें तीन मुख्य बातें मैं आपको बताना चाहता हूँ। प्रभु यीशु ने अपने वचन में कहा, जो काम मैं करता हूँ तुम भी करोगे, वरन मुझसे भी बड़े बड़े काम करोगे। देखिए, वो सर्वशक्तिमान परमेश्वर है, सर्वव्यापक परमेश्वर है, उसके जैसा कोई नहीं है। हम उसके, उसके सामने कुछ भी नहीं है। कुछ है कहना एक अलग बात है, कुछ भी नहीं है, हमारा कोई अस्तित्व भी, भी नहीं है परमेश्वर के सामने। लेकिन फिर भी प्रभु यीशु जो सर्वशक्तिमान परमेश्वर हैं, वो अपने मुंह से कहते हैं कि मैं जो काम करता हूं, मैं परमेश्वर हूं, तुम मुझसे, तुम मुझसे बड़े-बड़े काम करोगे। तो कितनी नम्रता और कितनी दीनता है परमेश्वर के शब्दों में। तो यही बात जो है वो आपसे भी चाहता है कि आप भी इसी प्रकार नम्र बने। वो आपके लिए उदाहरण पेश करता है कि मैं सर्वशक्तिमान परमेश्वर होकर जब ये बात कह सकता हूं तो तुम क्यों नहीं कर सकते। तो परमेश्वर का वचन कहता है कि जो काम मैं करता हूं तुम भी करोगे, वरन मुझसे भी बड़े बड़े काम करोगे। तो यहां पर परमेश्वर प्रभु यीशु ने जो पानी पर चलकर दिखाया, सेम बात उन्होंने यीशु अपना पतरस जी से भी करवाई। जो काम उन्होंने किया उस वचन के अनुसार कि जो मैं काम मैं करता हूं तुम भी करोगे, पतरस जी को भी उन्होंने पानी पर चलवाया। और इसका जो टॉपिक है यीशु का पानी पर चलना, इसके साथ साथ पतरस जी को भी उन्होंने पानी पर चलवाया। ये परमेश्वर की महिमा है, परमेश्वर की नम्रता है, परमेश्वर का अनुग्रह है कि जो काम वो खुद कर सकता है एक आम इंसान से भी करवा सकता है। तीन बातें हम इस अध्याय में देखते हैं जो मुख्य हैं, जो पतरस जी के द्वारा दर्शाई गई तीन बातें। पहली बात जो है, अविश्वास यहां पर पतरस जी ने भी दिखाया, विश्वास भी दिखाया और अल्प विश्वास। तीनों, तीनों बातें, अविश्वास, विश्वास और अल्प विश्वास, तीनों बातें यहां पर पतरस जी के द्वारा दर्शाई गई। मैं आपको वचन के द्वारा बताऊंगा कैसे कैसे उन्होंने जो अविश्वास को प्रकट किया, कैसे उन्होंने अपने विश्वास को प्रकट किया और कैसे अल्प विश्वास को इस घटना में उन्होंने प्रकट किया, क्योंकि वो मनुष्य थे, मनुष्य थे। तो ये जो जितनी भी घटनाएं होती हैं ये हमें सिखाने के लिए है। तो परमेश्वर इस घटना के द्वारा भी हमें सिखाना चाहता है।
तो पहला जो अविश्वास कहाँ पर पतरस जी ने प्रकट किया, वहाँ हम देखते हैं चौदहवां अध्याय, उसकी अगर हम 27 से 28 आयत को पढ़ें, वहाँ पर पत्र, पतरस जी का जो है अविश्वास झलकता है। लिखा है, तब यीशु ने तुरंत उनसे बातें की और कहा, ढांढस बांधो, मैं हूँ, डरो मत। पतरस ने उसको उत्तर दिया, हे प्रभु, यदि तू ही है तो मुझे अपने पास पानी पर चलकर आने की आज्ञा दे। जहां पर यदि लग गया, पतरस ने कहा यदि, उनको शक था, यदि तू ही है, यदि प्रभु आप हैं तो मुझे कहिए पानी पर चलने के लिए, तब मैं मानूंगा, नहीं तो मैं नहीं मानूंगा। उनको शायद थोमा की बात आ, याद आ गई थी। थोमा जी ने भी कहा था, जब तक मैं हाथों के छेदों में उंगली नहीं डाल दूंगा, पंजर में हाथ नहीं डाल दूंगा, मैं नहीं विश्वास करने वाला कि प्रभु यीशु जीवित हो उठा है। तो प्रभु यीशु ने उनको प्रकट होकर ताड़ना दी थी कि अविश्वासी नहीं परंतु विश्वासी हो। तो यहाँ पर इस बात में अविश्वास प्रकट किया पतरस जी ने, जब उन्होंने कहा प्रभु यदि तू ही है तो मुझे अपने पास चलकर आने की आज्ञा दे। जबकि मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब भी आप अपने परिवार में किसी सदस्य के साथ लगातार आप रहते हैं, अपने मम्मी के साथ, पापा के साथ, या हस्बैंड वाइफ हैं, तो यदि आप आंख बंद कर भी कर भी आपको आपके डैडी या मम्मी या आपके वाइफ या आपके हस्बैंड आवाज़ मारेंगे तो आप तुरंत पहचान जाएंगे कि ये मेरे हस्बैंड हैं, ये मेरा भाई है, ये मेरे मम्मी है, ये मेरे डैडी हैं, आपको देखने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आप पतरस जी हमेशा यीशु जी के साथ नहीं रहे थे? रहे थे। तो क्या वो उनकी आवाज़ को पहचानते नहीं थे? पहचानते थे, बिल्कुल पहचानते थे। और जब प्रभु यीशु ने कहा कि ढांढस बांधो, मैं हूं, डरो मत, तो क्या उन्होंने उस आवाज़ को पहचाना नहीं होगा? लेकिन अविश्वास में आ गए वो, और फिर भी पूछने लगे, प्रभु यदि तू ही है तो हमें, मुझे अपने पास पानी पर चलने की आज्ञा दे। यहाँ पर उन्होंने अपने अविश्वास को प्रकट किया। एक और जगह एक व्यक्ति ने अपने अविश्वास को प्रकट किया, प्रभु यदि आप चंगा कर सकते हैं तो कर दीजिए। तो प्रभु यीशु ने क्या कहा? यदि से क्या मतलब है? विश्वास करने वालों के लिए सब कुछ हो सकता है, अविश्वास करने वालों के लिए कुछ भी नहीं हो सकता। परमेश्वर अविश्वास करने वालों को बचाकर करेगा क्या? उनको बचाकर, उनको परमेश्वर को अपने स्वर्गीय राज्य के लिए हीरे चाहिए हैं, उनको पत्थर नहीं चाहिए, उनको मास्टरपीस चाहिए हैं स्वर्ग के राज्य के लिए। वो कंकड़ पत्थरों को परमेश्वर अपने स्वर्ग में लेकर नहीं जाएगा, लेकिन हाँ, जो कंकड़ पत्थर हैं परमेश्वर जब तक वो जीवित हैं, अपनी देह में सांस ले रहे हैं, परमेश्वर उनको बदलने की ताकत रखता है। उनको बदलने की, जैसे शाऊल को बदला, वो ताकत रखता है, लेकिन उसकी तरीका है। परमेश्वर का वचन कहता है तो मेरी और एक कदम बढ़ाओ, मैं तुम्हारी और दस कदम बढ़ाऊंगा।
Praise the Lord. पर यदि कोई एक कदम ही बढ़ाना ना चाहे तो परमेश्वर क्या करेगा उसके लिए? परमेश्वर रोता है, परमेश्वर बिलखता है बच्चों की तरह कि ये आत्मा को मैं बचाना चाहता हूं, लेकिन ये एक कदम भी मेरी ओर नहीं बढ़ाना चाहता। तो मैं जो प्रभु यीशु के ऊपर विश्वास नहीं करते या किसी तरीके से वो विरोध करते हैं, मैं कह देना चाहता हूं परमेश्वर आपको भी बचाना चाहता है। वो नहीं चाहता आप नाश हो। आपको लगता होगा कि यीशु मसीह को कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप उसे समझते हैं, जानते हैं, मानते हैं या नहीं, उसको फ़र्क पड़ता है। उसको हर एक आत्मा से फ़र्क है, चाहे वो उसका विरोध करती है, चाहे वो परमेश्वर के लोगों का विरोध करती है, परमेश्वर फिर भी चाहता है ये भी बचे। और परमेश्वर बचाने की ताकत रखता है, उसके पास सामर्थ्य है बचाने की। क्या आपके पास वो नम्र हृदय है उसकी ओर बढ़ने का, एक कदम बढ़ाने का? तो परमेश्वर अपने वचन के द्वारा पूछता है क्या आपके पास वो नम्रता है कि आप एक कदम परमेश्वर की ओर बढ़ाएं? यदि आप एक कदम परमेश्वर की ओर बढ़ा सकते हैं तो परमेश्वर भी दस कदम बढ़ाने में आपकी ओर देर नहीं करेगा। Praise the Lord. तो इस घटना में हम पतरस जी के अविश्वास को देखते हैं। फिर दूसरी जगह फिर परमेश्वर का वचन कहता है कि पतरस जी का विश्वास हम देखते हैं कहाँ प्रकट हुआ, कहाँ पर उन्होंने विश्वास कर लिया कि वाकई ही परमेश्वर प्रभु यीशु हैं। तो उसके चौदहवें अध्याय की अगर हम उनतीस आयत को अगर हम पढ़ें, तब प्रभु यीशु ने क्या कहा? उसने कहा, किसने? प्रभु यीशु ने कि आ। जब उन्होंने आ कहा तब परमेश्वर का वचन कहता है कि पतरस की थोड़ी जान में जान आई कि नहीं, वाकई प्रभु यीशु ही हैं। फिर उसको विश्वास हुआ नहीं। जब उन्होंने दोबारा कहा आ, तो फिर उसको विश्वास हुआ। तब पतरस नाव पर से उतरकर यीशु के पास जाने को पानी पर चलने लगा। यहाँ पर पतरस जी ने अपने विश्वास को प्रकट किया और जैसे ही उन्होंने प्रभु यीशु ने कहा आ, उसने तुरंत विश्वास कर लिया कि वाकई ये प्रभु यीशु हैं। जबकि पहले उन्होंने इतना बड़ा सेंटेंस बोला था कि ढांढस बांधो, मैं हूं, डरो मत, तब उसको विश्वास करना चाहिए था, क्योंकि उसने स्पष्ट परमेश्वर की आवाज़ को, प्रभु यीशु की आवाज़ को, सेंटेंस को पूरे को सुना था। हो सकता है कोई आपको एक आवाज़ दे कि भाई, हो सकता है आपको भुलेखा लग जाए एक आवाज़ सुनने में, हो सकता है आपको शायद क्लियर ना हो कि ये कौन है, लेकिन पिछले में जहाँ पर उन्होंने प्रभु यीशु ने पूरा सेंटेंस बोला था वहाँ पर उसने विश्वास नहीं किया। केवल एक सेंटेंस जहाँ पर बोला आ, वहाँ पर पतरस जी ने विश्वास किया और जैसे उन्होंने विश्वास किया वो पानी पर चलने लगे।
तो आज जब आप भी परमेश्वर के वचन के अनुसार परमेश्वर की आवाज़ को सुनकर, परमेश्वर के आवाज़ को जब आप अपने दास के मुंह के, के द्वारा सुनते हैं और उस पर विश्वास करते हैं और उसके अनुसार करते हैं, तो परमेश्वर आज आपको भी उन विपत्तियों से जो इस आंधी के समान थी, जो इस तूफान के समान थी, आज भी आपको बचाने की ताकत रखता है। इसमें कोई शक की बात नहीं है। केवल आपका विश्वास उसे प्रसन्न करने वाला होना चाहिए। वचन कहता है कि विश-, बिना विश्वास के परमेश्वर को प्रसन्न करना अनहोना है। ये अनहोना वर्ड इम्पॉसिबल से भी ऊपर है। इम्पॉसिबल फिर भी पॉसिबल हो सकता है, अनहोना उससे भी हाई लेवल का वर्ड है। बिना विश्वास के आप परमेश्वर को प्रसन्न नहीं कर सकते। इसलिए विश्वास के साथ जब भी आप परमेश्वर के भवन में आते हैं तो विश्वास के साथ आइए कि परमेश्वर मैं आपके भवन में जा रहा हूँ, परमेश्वर जब आपकी आराधना को मैं अटेंड करूंगा मैं चंगा होऊंगा। उस वक्त मैं चंगा नहीं भी हुआ, जब परमेश्वर आपके दास वचन सुनाएंगे मैं वचन सुनते सुनते चंगा हो जाऊंगा। परमेश्वर, प्रेज the Lord, यदि मैं परमेश्वर वचन सुनते सुनते चंगा नहीं भी हुआ तो जब परमेश्वर के दास मुझ पर हाथ रखेंगे मैं उस वक्त चंगा हो जाऊंगा। तो परमेश्वर के तरीके को परमेश्वर का तरीका रहने दीजिए। वो कहाँ आपको चंगा करना चाहता है वो परमेश्वर की मर्जी है, उस पर छोड़ दीजिए। अपनी बुद्धि का इस्तेमाल मत कीजिए। परमेश्वर बुद्धि को बनाने वाला परमेश्वर, परमेश्वर को ये बात पूरा करने दीजिए आपको कैसे चंगा करना है। फिर तीसरा बात जो अल्प विश्वास है वो कहां पर पतरस जी ने प्रकट किया। देखिए विश्वास हो गया, विश्वास के बाद फिर अल्प विश्वास में आ गए। वो कहां पर आए? इसी पुस्तक की चौदहवें अध्याय उसकी तीस आयत से लेकर इकतीस आयत तक जब हम पढ़ते हैं तो वहां पर लिखा है, पर हवा को देखकर डर गया। कौन? पतरस जी। और जब डूबने लगा तो चिल्लाकर कहा, हे प्रभु मुझे बचा। यीशु ने तुरंत हाथ बढ़ाकर उसे थाम लिया और उससे कहा, हे अल्प विश्वासी। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, प्रभु यीशु ने कहा, हे अल्प विश्वासी, तूने क्यों संदेह किया? ध्यान दीजिए इस बात पर। कई बार विश्वास में होते होते भी हम अल्प विश्वासी हो जाते हैं। हमारा विश्वास डाउनफॉल में आ जाता है। वो इसलिए आता है क्योंकि परमेश्वर के भवन को में हम गैप डालना शुरू कर देते हैं। परमेश्वर के भवन को आने में हमारे पास समय होता है, हमारे पास वक्त होता है, हमारे पास संडे के दिन छुट्टी होती है, लेकिन हम अपने शरीर की सुनते हैं, हम आना नहीं चाहते। कोई बात नहीं, live सुन लेंगे, live में आशीषित हो जाएंगे। मैं कहता हूं यदि आपके पास वक्त है और आप परमेश्वर के भवन में नहीं आ रहे तो आप सोचिए आप आशीषित होंगे या नहीं होंगे। मुझे ये बताने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद समझदार हैं। परमेश्वर ने आपको बुद्धि दी है ये बात समझने के लिए कि आप यदि बिना मतलब के परमेश्वर के भवन में आने से अपने आप को रोक रहे हैं तो सोचिए आप आशीषित होंगे या नहीं होंगे। ये बात आप आज ज़रूर सोचना इस बारे में। तो कहीं आप फंस गए हैं जहां पर आप नहीं निकल सकते, वो परमेश्वर को पता है कि आप बुरे तरीके से फंस गए हैं। लेकिन जब आप फंसे नहीं हुए हैं, आप अपनी मर्जी से अपने शरीर की सुनते हैं और सोचते हैं कितनी गर्मी है कौन जाएगा, इतनी गर्मी है इतनी दूर कौन सफ़र करेगा, कौन वहाँ पर इतनी धूप में बिना पंखे के, बिना कूलर, बिना एसी के वहाँ पर खड़ा रहेगा। अपने घर से ही सुनते हैं, एसी में सुनते हैं, सोफे पर लेट कर सुनते हैं, अपने काम को करते हुए सुनते हैं। कोई आपको आवाज़ दे, अपने आपकी मम्मी आवाज़ देती है, बेटा बात सुन, बाहर से सब्जी ले आ, आप सब्जी लेने चले जाते हैं, कोई बात नहीं अभी आकर फिर जुड़ जाऊंगा। तो आप सोचिए आप आशीषित होंगे या नहीं होंगे, ये बात आप आज रात को ज़रूर सोचना। और यही बात है, जब आप परमेश्वर के भवन में नहीं आते, आप गैप डालते हैं, अल्प विश्वास आपके अंदर एंटर करना शुरू कर देगा। और कब अल्प विश्वास आपको अविश्वास में लेकर चला जाएगा आपको पता भी नहीं लगेगा। कब आप अल्प विश्वास की ओर चलने लगेंगे, कब आप संसार की ओर फिरने लगेंगे, आपको पता तक नहीं लगेगा कब शैतान आपके जीवन में काम करना शुरू कर देगा। इसीलिए प्रभु यीशु का वचन कहता है कि तुम अंतिम समय में ज़्यादा से ज़्यादा संगति किया करना, ज़्यादा से ज़्यादा परमेश्वर के वचन के साथ, परमेश्वर के लोगों के साथ, जो परमेश्वर के दास के साथ, जो हमेशा परमेश्वर के साथ जुड़े रहते हैं, परमेश्वर के वचन में वो बने रहते हैं, हमेशा वो परमेश्वर की आज्ञाओं में बने रहते हैं। जब आप उन लोगों की संगति करेंगे, आप उस दास की, जैसे कि हमारे अपोस्टल हैं, उनकी आप संगति लगातार करते रहेंगे, जो कि हमेशा परमेश्वर के वचन में बने रहते हैं।